दोस्तों, अवध विश्वविद्यालय बीएड सेकेंड ईयर और पेपर टू एक इंपॉर्टेंट और मोस्टली रिपीटेड क्वेश्चंस देखने वाले हैं इस वीडियो में, और वो क्या है, मापन तथा मूल्यांकन में अंतर, यानी कि मापन और मूल्यांकन में क्या अंतर है। दोस्तों मोस्टली रिपीटेड है, कई बार ये प्रश्न पूछा जा चुका है। तो बहुत ही आसान से शब्दों में और शॉर्ट आसान से अपनी भाषा में जानने की कोशिश करते हैं कि मापन और मूल्यांकन में अंतर क्या होता है। सबसे पहले देखते हैं किताबी भाषा, फिर इसको समझेंगे। मूल्यांकन का अर्थ क्या है भाई? मूल्यांकन का अर्थ है किसी वस्तु या प्रक्रिया का मूल्य निश्चित करना। ये बातें मेरी नहीं है, टारगेटसन एवं एडम्स के अनुसार मूल्यांकन की परिभाषा उन्होंने क्या बताया था, मूल्यांकन का अर्थ किसी वस्तु या प्रक्रिया के मूल्य निश्चित करने से, मूल्य मतलब वैल्यू, इसीलिए तो इसको वैल्यूएशंस कहते हैं। इस प्रकार शैक्षिक मूल्यांकन से क्या तात्पर्य है कि शिक्षण प्रक्रिया तथा सीखने की क्रियाओं से उत्पन्न अनुभवों की उपयोगिता के बारे में निर्णय लेना। The most important thing is निर्णय लेना। वहीं जबकि मापन क्या होता है, मापन नियमानुसार वस्तु या घटनाओं को संख्या प्रदान करना है। यहाँ पे आपने देखा कि मापन में कहा जा रहा है, कॉर्लिंगर के अनुसार मापन की परिभाषा, मापन नियमानुसार वस्तुओं या घटनाओं को संख्या प्रदान करता है, जबकि मूल्यांकन में क्या होता है कि एक वस्तु या प्रक्रिया के मूल्य निश्चित किए जाते हैं और साथ ही साथ उस उत्पन्न अनुभवों की उपयोगिता के बारे में निर्णय देना पड़ता है। ये हो गई मूल्यांकन। ये ये किताबी भाषा परिभाषा हो गई। आसान से भाषा में समझ जाइए कि मान लीजिए एक बच्चा इंटरमीडिएट यानी कि ट्वेल्थ के एग्जाम्स में उसको 75% मिले हैं, यानी कि उस बच्चे ने 1000 में 750 नंबर प्राप्त किए हैं, ठीक है, 750 नंबर। तो ये 750 नंबर प्राप्त करना क्या है, एक संख्या है, अंक प्रदान करती है, जो कि मापन है, उसके अंक निर्धारित किए गए हैं, ये उसके नंबर्स मार्क्स डिसाइड किए गए हैं, ये हो गया उसका मापन, ठीक है। अब मैं आपसे पूछूं कि क्या 750 अंक प्राप्त करने के बाद इस बच्चे को किसी अच्छे मेडिकल कॉलेज में एडमिशन मिल सकता है कि नहीं मिल सकता है, ये प्रश्न है। या फिर आपसे मैं पूछूं कि क्या 750 अंक यानी कि 75% अंक के बाद उस बच्चे को अच्छे इंजीनियरिंग कॉलेज में एडमिशन मिल सकता है कि नहीं मिल सकता है। तो आप ये देखेंगे कि अगर मेडिकल में एडमिशन लेना है तो उसके पीसीबी यानी कि फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी में कितने मार्क्स हैं, या फिर अगर उसको इंजीनियरिंग में एडमिशन लेना है तो आप देखेंगे कि उसके पीसीएम में कितने मार्क्स हैं, ठीक है। तो उसके अंक तो 750 हैं, उसके 75% हैं, लेकिन वह इस अंक के साथ दूसरे कॉलेज में एडमिशन लेने के लायक है या नहीं है, इस चीज़ का निर्णय करना मूल्यांकन कहलाएगा, जबकि उसके प्राप्त अंक जो संख्या है वह उसके मापन कहलाएंगे। चीज़ें समझ में आई कि वो कितने नंबर, वो जो संख्या है वो मापन के अंतर्गत आएगी, लेकिन उस संख्या के आधार पर आप उस बच्चे की वैल्यू डिसाइड कर रहे हैं और उस बच्चे के भविष्य के बारे में निर्णय ले रहे हैं, वो चीज़ें मूल्यांकन के अंतर्गत आती है। चीज़ों को और देखेंगे, चलते हैं थोड़ी सी डिफरेंस की तरफ, इसके अंतर की तरफ, उसके साथ ही साथ हम एग्जाम्पल्स को देखेंगे और इन चीज़ों को समझेंगे आसान से शब्दों में। मापन की अपेक्षा मूल्यांकन अधिक व्यापक होता है, यानी कि मापन संकीर्ण होता है, मूल्यांकन व्यापक होता है, ठीक है। इसी में आगे लिखा है कि मापन के अंतर्गत यहाँ देखिए किसी वस्तु अथवा वस्तु के गुणों अथवा विशेषताओं का विशेषताओं का मात्र वर्णन किया जाता है, केवल उसके बारे में बात किया जाएगा। लेकिन जबकि ये मूल्यांकन में क्या होता है कि मूल्यांकन के अंतर्गत व्यक्ति अथवा वस्तु के गुणों अथवा विशेषताओं के ज़रूरतों के बारे में बात की जाती है। समझ में नहीं आया? नहीं समझ में। एग्जाम्पल के तौर पे मैं अगर कह दूं कि आप एक बच्चे की हाइट मेज़र करके आइए, ठीक है, तो आप गए कि उसकी हाइट मेज़र करके आ गए पाँच फीट चार इंच, ठीक है, आपने उसकी हाइट मेजर कर ली। अब मैं आपसे पूछता हूँ, तो ये हो गया मापन, ठीक है। अब मैं आपसे पूछता हूँ कि क्या इस हाइट के साथ वह बच्चा यूपी पुलिस के लिए क्वालिफाइड है? तो आप ये देखेंगे कि यूपी पुलिस की क्या न्यूनतम हाइट होनी चाहिए, उस हाइट की कितनी ज़रूरत है उसको, और क्या वह मानक पूरा करता है कि नहीं। अगर वो पूरा करता है तब वो यूपी पुलिस में जाएगा। तो ये तुलना करना, ये निर्णय लेना, मानकों के साथ कंपेयर करना, वो हाइट की कितनी ज़रूरत है इसके बारे में पता लगाना, ये किसके अंतर्गत आएगा? मूल्यांकन के अंतर्गत है। सिंपल सी बात है, यहाँ पे गुण अथवा विशेषताओं के मात्र वर्णन किया जाता है, जबकि यहाँ पे उनके विशेषताओं के ज़रूरतों के बारे में भी बात की जाती है। चीज़ें समझ में आ रही होंगी, उम्मीद करता हूँ। अब आइए, मापन मूल्यांकन का ही अंग है। ऑब्वियसली बात है, मापन मूल्यांकन का ही एक अंग है। पहले आप मापन करेंगे, उसके आधार पर किसी चीज़ का आप मूल्यांकन करेंगे। अब आइए, मा, मापन से प्राप्त परिणाम आपके उद्देश्य के लिए आवश्यक है या नहीं, इसका निर्धारण मूल्यांकन से किया जाता है। चीज़ें बात बिल्कुल क्लियर है। मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ देखिए, छात्रों की शैक्षिक उपलब्धियों को अंकों में व्यक्त करना मापन का उदाहरण है। मैंने इससे पहले एग्जांपल दिया था आपको 75% का, वो साफ चीज़ें यहाँ पे लिखी हुई मिलेंगी आपको कि छात्रों की शैक्षिक उपलब्धियों को अंकों में व्यक्त करना मापन का उदाहरण है, जबकि छात्रों के प्राप्तांक के आधार पर वो अगली कक्षा में जाएगा या नहीं, इसका निर्णय करना मूल्यांकन का उदाहरण है। बिल्कुल सही बात इससे पहले आपको बता दी गई है कि कितने प्राप्तांक हैं ये बताना मापन है, उस प्राप्तांक के आधार पर वो अगली कक्षा में जाएगा कि नहीं, इसका निर्णय लेना मूल्यांकन है। छोटे छोटे पॉइंट्स है, बहुत ही आसानी से देख के ख़त्म करेंगे इस वीडियो को। मापन में निश्चित धारणा नहीं बनाई जा सकती, बिल्कुल नहीं बनाई जा सकती। मूल्यांकन में कई परीक्षण के आधार पर बालक के विशेष में धारणा बनाए जाते हैं। यहाँ पे धारणा नहीं बनाई जा सकती, यहाँ पे धारणा बनाई जा सकती है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि मापन में निश्चित धारणा नहीं बनाई जा सकती, जबकि मूल्यांकन में निश्चित धारणा बनाई जा सकती है। इसका क्या मतलब हुआ? बेस्ट एग्जाम्पल आपसे अच्छा कोई नहीं समझ सकता। अगर मैं आपसे कह दूँ कि एक बच्चे का बीएड में 115 नंबर है, 115 नंबर है बीएड में। अब आप इसके बारे में धारणा बताइए कि ये बच्चा पढ़ने में अच्छा है कि ख़राब है, कैसे कह सकते हैं? आपने तो मापन बता दिया ना, इसके बारे में धारणा क्या बना सकते हैं। लेकिन वही मैं आपसे कह दूं कि एक बच्चे का बीएड में 1500 रैंक है, 1500 रैंक है, तो आप कहेंगे वाह बहुत अच्छा बच्चा है। तो मैंने रैंक बताया 1500 रैंक, तो आप एक धारणा बता सकते हैं कि यार जहाँ पे 4 लाख 5 लाख बच्चे एग्जाम दे रहे हैं वहाँ पे 1500 रैंक लेना बहुत अच्छी बात है, ठीक है। तो मैंने आपको रैंक बताई। और रैंक कैसे डिसाइड होता है? जब आप मूल्यांकन करते हैं कि टोटल कितने बच्चे एग्जाम दिए, किसका नंबर कितना है, ये जो इसका प्राप्तांक है वो कितने नंबर पे आएगा, तो ये सारी चीज़ें मूल्यांकन के अंदर आती हैं। जबकि केवल उसका मार्क्स बता देना कि उसने 115 या 125 पाया तो वह मापन के अंदर आती है। तो क्या ये चीज़ें सही नहीं लिखी है यहाँ पे कि मापन के आधार पे आप निश्चित धारणा नहीं बना सकते, जबकि मूल्यांकन के आधार पर मूल्यांकन के आधार पर बालक के विषय में धारणा बनाया जा सकता है। क्या ये चीज़ें सही, बिल्कुल सही लिखी है दोस्तों। आसान से भाषा में समझिए, क्योंकि एग्जाम्स में आपको अपनी भाषा में लिखना है। चलते हैं नेक्स्ट की तरफ। अब मापन में भाई समय धन श्रम कम लगता है, ऑब्वियसली बात है, जबकि मूल्यांकन में समय श्रम तथा धन अधिक लगेगा। खत्म करेंगे इस वीडियो को लास्ट पॉइंट के साथ कि मापन को हम किसी भी वक्त कर सकते हैं, ऑब्वियसली बात है, कभी भी आप कर सकते हैं। मूल्यांकन मापन के बाद ही संभव है। Okay, last but not the least, यहाँ पे थोड़ा सा एक मिस्टेक हो गया, मुझे जो चीज़ें यहाँ लिखनी चाहिए वो मैंने यहाँ लिख दिया, ठीक है। तो यहाँ पे आप थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा। मापन के द्वारा क्या होता है, संख्याएं एकत्रित की जाती हैं, जबकि मूल्यांकन के द्वारा क्या होता है, साक्ष्यों का निष्कर्ष निकाला जाता है। चीज़ें समझ में आ गई? जब आप इवैल्यूएशंस करेंगे, कंपेयर करेंगे, तभी जाके आपके जो प्रूफ हैं, साक्ष्य हैं, उसके निष्कर्ष निकलेंगे। तो आप इन दो पॉइंट को थोड़ा सा कर लीजिएगा। ये मापन में लिखना था, ये मूल्यांकन में लिखना था। कहने का सिंपल सी मतलब है, मापन और मूल्यांकन बहुत ही साधारण है। जब आप किसी नियमानुसार वस्तु या घटना की संख्या प्रदान करेंगे वो मापन के अंतर्गत आता है कॉर्लिंगर के अनुसार, और वहीं जब उस मापन में प्राप्त संख्या के आधार पर किसी वस्तु या प्रक्रिया के मूल्य निश्चित करते हैं तथा उसके उसके उत्पन्न अनुभव और उपयोगिता के बारे में आप निर्णय देते हैं, तो वह किसके अंतर्गत आता है, मूल्यांकन के अंतर्गत आता है। दोस्तों उम्मीद करता हूं कि वीडियो आपको कुछ समझ में आई होगी, कुछ सहायता मिला होगा आपको चीज़ें को समझने में। देखिए ये एक ऐसा पॉइंट है जिसको लिखना आपको अपने शब्दों में है। मैंने कोशिश की कि आसान से शब्दों में आप समझ जाएँ चीज़ें होती क्या हैं, फिर आप उसको बखूबी अपने शब्दों में लिखिए। इसमें पॉइंट क्या है, कुछ भी तो नहीं है। पॉइंट तो बिल्कुल वही है ना कि समय धन कम लगता है, समय धन ज़्यादा लगता है। मापन आप कभी भी कर सकते हैं, मूल्यांकन मापन के बाद किया जाता है, ठीक है। मापन में केवल संख्याएं एकत्रित की जाती हैं, जबकि मूल्यांकन में क्या होता है, साक्ष्यों का निष्कर्ष निकाला जाता है। अब मापन के आधार पर कोई धारणा नहीं बना सकते कि कौन कैसा है, ठीक है, जबकि मूल्यांकन के आधार पर आप धारणा बना सकते हैं कि कौन कैसा है, ठीक है। वही बात कर ले अगर दूसरे आ, आ, क्या कहते हैं दूसरे अंतर की डिफ्रेंशिएट की, तो आप आसानी से कह सकते हैं कि मापन मूल्यांकन का ही अंग है, ऑब्वियस सी बात है, और मूल्यांकन मापन के बाद होता है। तो ये सारी चीज़ें आसान से शब्दों में मैंने बताने की कोशिश करी है। दोस्तों उम्मीद है कुछ चीज़ें समझ में आई होगी। अगर हाँ तो प्लीज़ कमेंट में अपना फीडबैक देखिए कि क्या मुझे, आपको कुछ समझ में आया, ताकि मैं तभी तो आगे और वीडियोस बनाऊंगा। अगर आपने पॉजिटिव कमेंट दिया तो मुझे समझ में आ गया कि हाँ बच्चे समझ रहे हैं, मुझे और वीडियो बनाना चाहिए। अगर आपको नहीं समझ में आया तो मैं कोशिश करूँगा कि और बेहतर तरीके से समझाऊँ। बाकी इस वीडियो में इतना ही, जुड़े रहिए चैनल से। दोस्तों अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ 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 कर लीजिए। मैं शुरू में नहीं कहूँगा कि अभी तक आपने, क्योंकि आधा टाइम तो वैसे निकल जाता है, तो प्लीज़ उस रेड वाले आइकन पर क्लिक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और चैनल से जुड़े रहिए। बहुत बहुत शुक्रिया। जय हिंद, जय भारत दोस्तों।